नमस्कार मेरा नाम विक्की सिंग है और आप देख रहे हैं उतकर्ष पत्रिका दोस्तों आज मैं अभी समय मौझूद हूँ गोरकपुर रेलवे इस्टेशन पर गोरकपुर और दिल्ली के जोडने के लिए गोरकपुर और दिल्ली के बीच बहुत जल्द ही बंदे भारत एक्सप्रेस चलने जा रही है रेलवे बोर्ड ने तेजभर में बंदे भारत एक्सप्रेस चलाने के लिए कवायत तेज कर दी है इसकी टेंडर पर किरिया पूरी हो चुकी है और लगबर मार्ज तक लगबर तीन चार ट्रेने पुर्वोत्तर में चलने लगेंगी ऐसा माना जा रहा है कि ये ट्रेन लखनव, गोरकपुर और छपरा मार्ग को होते हुए दिल्ली तक जाएगी आईए बताते हैं आपको कि इस ट्रेन की क्या खासियत है ये ट्रेन 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने वाली है और इसको 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलाने की योजना बनाई जा रही है इस ट्रेन को सीट 18 भी कहते हैं पूरी तरह वाता अनकूलित इस ट्रेन में दो पावर कार, चौदे केयर कार और दो एक्सक्लिजिव कार मौजूद है जानकारों की माने तो ये ट्रेन पुर्वांचल के लोगों के लिए एक सौकात के रूप में है कैमरा मैन अजय के साथ मैं विक्की सिंग उतकर स्पत्रिका